ICC ने ताज़ा टेस्ट रेंकिंग को जारी किया है जिसमें इंग्लाइन के पूर्व कप्तान और खिलाडी जो रूट को बड़ा फायदा हुआ है आगको बता दें कि जो रूट टेस्ट में नमबर एक बलेवास बन गए है और उन्होंने ऑस्टेलिया के मारनेश लवुशेन को पचार दिया है मारनेश लभुशेन इस वक्त दूसरे नमर पर आ गए है और जो रूट नमर एक पर आ गए है जो रूट के 897 पॉइंट है और मारनेश लभुशेने के 892 पॉइंट है वहीं बात करें अगर इस लिस्ट की तो तीसरे नंबर पर है उस्टेलिया के ही स्टेव स्मित जिनके 845 पॉइंट है इसके अलाबा चौते नंबर पर पाकिस्तान के कप्तान बाबाराजम 815 अंकों के साथ बने होए हैं पांचवे नंबर पर हैं न्यूजिलेंड के कप्तान केन विलियम सन अगर भारतियों की तो टॉप 10 में दो भारती खिलाडी शामिल हैं जिसमें आठवे नंबर पर हैं रोई शर्मा जिनके 754 अंक हैं इसके अलावा दसवे नंबर पर हैं पुर्व कफ्तान विराट कोली जिनके 742 अंक हैं इसके अलावा अगर बात करें जो रूट की तो जो रूट साल 2015 में पहली बार टेस्ट के नंबर एक खिलाडी बने थे इसके बाद साल 2021 दिसंबर के महिने में जो रूट आखरी बार टेस्ट में नंबर एक खिलाडी रहे और 163 दिनों तक वह अपने स्थान पर बने रहे लेकिन इसके बाद स्टिव स्मित ने उन्हें पचाड़ा और बाद में मारनेश लभुशियन ने उन्हें पचाड़ा बराल बात करें अगर गेंदबाजी की तो गेंदबाजी में रवी चंदर अश्वन दूसरे नंबर पर बने हुए हैं और उनके 850 अंक हैं इसके अलावा जस्परीद बुम्रा को गेंदबाजी में फायदा हुआ और वह एक अंक उपर चड़कर तीसरे नंबर पर पहुँच गए हैं जस्परीद बुम्रा के 830 अंक हैं इसके अलावा बात करें अगर ओल्राउंडर्स खिलाडी की तो नंबर एक पर भारत के रविंद्र जड़ेजा बने हुए हैं और वह दुनिया के नंबर एक टेस्ट ओल्राउंडर्स खिलाडी हैं जिनके 385 अंक हैं इसके अलावा नंबर दो पर भारत के ही रवी अश्वि